हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं कि प्रेगनेंसी ठहरने के लिए, यानी कि प्रेगनेंसी अगर आप प्लान कर रहे हो तो जल्दी प्रेगनेंसी रुकने के लिए आपको माहवारी के कौन से दिन संबंध बनाना चाहिए ताकि आपके प्रेगनेंसी ठहरने के चांसेस काफ़ी बढ़ जाएंगे। सो, बहुत सी बेसिक सी चीज़ें बहुत से कपल्स को पता नहीं होती है, तो यही बेसिक चीज़ें मैं आज के वीडियो में आपको बताने वाली हूँ ताकि आप अच्छी तरीके से हर एक चीज़ समझ पाओ और आप खुद आपका ovulation day calculate कर पाओ और उस हिसाब से आप अगर आप संबंध रखते हो तो नो डाउट आपको दिन रहने में काफ़ी आसानी होगी। सो, दिन ठहरने के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो ज़रूरी है वो है कि ovulation आपके शरीर में कब होता है ये आपको पता होना ज़रूरी है। ovulation मतलब क्या? ovulation मतलब बीज बीजाशय में से बाहर निकलना, मतलब एक गर्भ की थैली होती है, उसके साइड में दो फैलोपियन ट्यूब होती है और दो ओवरीज होती है, यानी कि दो अंडाशय होते हैं। और हर महीने में हर महिला के बॉडी में आइदर राइट ओवरी या फिर लेफ्ट ओवरी में से एक बीज बीजाशय में से बाहर निकलता है, वो फैलोपियन ट्यूब की तरफ निकलता है और वहाँ पे अगर शुक्राणु अवेलेबल है तो बीज और शुक्राणु का मिलन होके आपको दिन ठहरते हैं। Then इसके लिए नेक्स्ट चीज़ आपको जो पता होनी होती है कि हर महिला में ovulation कब होता है, ovulation day हम कैसे पता करें। तो ovulation day हर महिला का अलग होता है और वो डिपेंड करता है आपके menstrual cycle length पे, मतलब आपके period cycle length पे। तो फिर अभी menstrual cycle length या period cycle length मतलब क्या? फॉर एग्जांपल किसी महिला की माहवारी अगर फर्स्ट ऑफ जून को आ रही है और उसकी नेक्स्ट माहवारी 21 जून को आ रही है और उसकी बाद में नेक्स्ट माहवारी 11 जुलाई को आ रही है। आप बाजू के चार्ट में देख सकते हैं जो मैं बोल रही हूँ ताकि आप अच्छी तरीके से समझ पाएँ। तो ये जो डेट्स मैंने आपको बताई, तो ये डेट्स के बीच में जो गैप है वो 21 दिन का है। तो उस महिला की जो माहवारी है हम 21 दिन से आती है, मतलब मेंस्ट्रुअल period cycle length ये 21 दिन का है। वैसे ही अगर सेकंड एग्जांपल हम लेते हैं सेकंड महिला का, जिस फॉर एग्जांपल किसी महिला की माहवारी फर्स्ट जून को आ रही है, उसकी नेक्स्ट माहवारी 24 जून को और फिर उसकी नेक्स्ट माहवारी 17 जुलाई को आ रही है, तो ये दो साइकिल लेंथ, दो पीरियड्स के डेट के बीच में का जो अंतर है वो साइकिल लेंथ कहा जाता है। सो नॉर्मली महिलाओं में ये जो साइकिल लेंथ होती है ये 21 से 35 दिन के बीच में अगर होती है तो उसे हम नॉर्मल कहते हैं, राइट। सो किसी महिला की साइकिल लेंथ 21 दिन की हो सकती है, किसी की 24 दिन की, किसी की 28 दिन की, किसी की 30 दिन की और किसी की 35 दिन की। नॉर्मली 28 से 30 दिन की माहवारी मोस्ट ऑफ द महिलाओं की होती है। Then अभी जो मैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको बताने वाली हूँ वो ये है कि ovulation day calculate करने के लिए आपको आपकी साइकिल लेंथ अगर आप 3 से 6 महीने पहले का अगर आप डेट्स निकालते हैं आपके पीरियड्स के कि माहवारी का फर्स्ट पीरियड आपको कब आया था, तो उसके 14 दिन पहले आपका ovulation day आता है। तो माहवारी के फर्स्ट दिन से 14 दिन बाद आपका ovulation नहीं होता है, बल्कि जो हमारी नेक्स्ट माहवारी आती है उसके चौदह दिन पहले आपका ovulation होता है। सो, बाजू के चार्ट में अगर आप देख सकते हैं तो मैंने पांच महिलाओं का एग्जाम्पल दिया है जिनकी menstrual cycle length 21 दिन, 24 दिन, 28 दिन, 30 दिन और 35 दिन की होती है। और उस चार्ट में मैंने ये एक्सप्लेन किया है कि उनका ovulation, हर महिला का ovulation डे कौन से दिन आ रहा है। तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है, तो क्या सिर्फ ovulation के ovulation डे के दिन अगर हम संबंध बनाते हैं तो ही आपको दिन ठहरेंगे? नहीं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो आपका बीज है, महिला का जो बीज होता है उसका जो लाइफ स्पैन होता है, जो आ, बीज ज़िंदा रहने का जो स्पैन होता है वो होता है 18 से 24 घंटे, मतलब कि मतलब कि 24 आवर्स। और शुक्राणु यानी कि स्पर्म का जो लाइफ स्पैन होता है वो होता है फर्टिलाइजिंग कैपेसिटी अगर हम कहें, यानी कि बीज बीजाशय में शुक्राणु का जो मिलन होने की जो कैपेसिटी होती है वो बहत्तर घंटे तक, मतलब लगभग तीन दिन तक अच्छी होती है। सो, जो भी ovulation डे आपका निकला निकलता है आपके menstrual cycle length के हिसाब से, उसके तीन दिन पहले भी अगर आप संबंध रखते हो तो भी आपको दिन ठहर सकते हैं, क्योंकि शुक्राणु तीन दिन तक फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में ज़िंदा रह सकते हैं, गर्भाशय में, फैलोपियन ट्यूब में तीन दिन तक ज़िंदा रह सकते हैं। तो इवन तीन दिन बाद भी ovulation होता है तब भी आपको दिन ठहरने के चांसेस रहते हैं। सो, अगर आपको आपका अगर ovulation डे पता चल गया है तो तीन दिन पहले और ovulation के एक दिन बाद तक भी अगर आप संबंध रखते हो तो आपको दिन रहने के चांसेस काफ़ी बढ़ जाते हैं। बट मोटा मोटा अगर मैं कहूँ तो ऑन एन एवरेज बहुत से महिलाओं का 28 से 30 दिन की menstrual cycle length होती है। तो 14 दिन पहले अगर हम पकड़ते हैं तो 14 डे के तीन दिन पहले और तीन दिन बाद, मतलब menstrual cycle के ग्यारहवें दिन से अठारहवें दिन तक अगर हम संबंध बनाते हैं तो दिन रहने के चांसेस काफ़ी बढ़ जाते हैं। सो, इस पीरियड में, मतलब माहवारी के ग्यारहवें से अठारहवें दिन के बीच में, मतलब अगर आपकी ऑन एन एवरेज अट्ठाईस से तीस दिन की अगर साइकिल है तो ग्यारहवें से अठारह दिन के बीच में अगर आप संबंध रखते हो तो दिन रहने के चांसेस बढ़ेंगे। बट ज़रूरी नहीं है कि डेली आपको संबंध रखना चाहिए। इवन अगर आप ऑल्टरनेट डे, मतलब एक दिन छोड़ के भी संबंध रखते हो तो भी आपको दिन ठहर सकते हैं। सो लास्टली आज के वीडियो के अगर हाईलाइट्स में आपको बताना चाहूँ तो वो ये है कि अगर आप प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हो तो सबसे पहले आपको आपका ovulation डे पता होना ज़रूरी है, और ovulation डे पता होने के लिए आपको आपका menstrual cycle length पता होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप menstrual cycle length calculate कर लेते हो तो उसमें से अगर माइनस फोर्टीन डेज़ आप करते हो तो आपको आपका ovulation डे मिल जाएगा, और वहाँ से दो तीन दिन पहले और दो तीन दिन बाद तक अगर आप संबंध रखते हो तो नो डाउट दिन रहने के चांसेस आप में काफ़ी बढ़ जाते हैं। सो आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी है तो आपके फ्रेंड्स और रिलेटिव्स में ज़रूर शेयर कीजिए, और ऐसे ही हेल्थ रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के लिए इस चैनल को विद बेल बटन सब्सक्राइब करना न भूलें।